हेलो फ्रेंड्स, आज की डेट है twenty seventh of April two thousand twenty four. स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल है टॉप न्यूज़ का, वो आर्टिकल है पॉलिटिक्स से संबंधित। कांग्रेस ने मोदी जी पर एक्शन लेने की बात करी है। मोदी जी ने कुछ टाइम पहले एक स्पीच दी थी जिसमें एक कम्युनिटी से संबंधित बात की गई थी, तो उसके रिलेटेड कांग्रेस ने कहा है कि मोदी जी पर एक्शन लिया जाना चाहिए। इलेक्शन कमीशन से इससे संबंधित कंप्लेन भी की गई है। तो पॉलिटिक्स इसमें ज़्यादा दे रखी है, हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे because politics है वो हमारे एग्जाम के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं होती है। हम चलेंगे हमारे पहले आर्टिकल की। पहला आर्टिकल हमारा एक रिपोर्ट के बारे में है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट 2024 के बारे में। तो इस रिपोर्ट की फाइंडिंग क्या है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ज़्यादातर रिपोर्ट की जो फाइंडिंग होती है वो इंपॉर्टेंट होती नहीं है एग्जाम के परस्पेक्टिव से। इंपॉर्टेंट है ये रिपोर्ट। रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। वैश्विक वित्तीय स्थिरता report, global financial stability report. सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे रिलीज कौन करता है? इसे आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा रिलीज किया जाता है। ये एक अर्धवार्षिक रिपोर्ट है, यानी कि साल में दो बार रिलीज की जाती है इसको, एक अप्रैल में एक अक्टूबर में रिलीज किया जाता है। क्यों रिलीज किया जाता है? इसे रिलीज किया जाता है फाइनेंशियल कंडीशन देखने के लिए, जो बाजार है, जो मार्केट है, उसकी वित्तीय स्थिरता किस प्रकार से है, उस वो फाइनेंशियल रूप से स्टेबल है या नहीं है, इन सब चीज़ों का आकलन करने के लिए इसे रिलीज़ किया जाता है। तो ये इसका पर्पज़ है। बस आपको दो तीन चीज़ें इसमें याद होनी चाहिए। पहले इसे रिलीज़ कौन करता है? इसे आईएमएफ के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट को आईएमएफ के द्वारा रिलीज़ किया जाता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि ये एक हाफ ईयरली मतलब सेमी एनुअल रिपोर्ट है, वर्ष में दो बार रिलीज होती है, तो दो पॉइंट पता होना चाहिए। तीसरा पॉइंट, किसके लिए रिलीज की जाती है? ये वित्तीय बाजारों की स्थिरता और उसके वित्त पोषण के बारे में रिलीज की जाती है। ये पॉइंट इसके बारे में पता होना चाहिए। अब हम देख लेते हैं वित्तीय स्थिरता बोर्ड, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड के बारे में देख लेते हैं। ये एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, ठीक है। अब ये कार्य क्या करती है? ये कार्य करती है जो भी ऑफिसर है जो फाइनेंशियल स्थिरता, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यानी वित्तीय स्थिरता के लिए काम करते हैं, उनके लिए रेस्पॉन्सिबल है, उनके बीच में समन्वय यानी कोऑर्डिनेशन बनाए रखना और सूचना का आदान प्रदान करना, यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसे एक्सचेंज करने का इसका काम है, ठीक है। आपको काम याद होना चाहिए, इसका काम है जो वित्तीय स्थिरता के लिए रिस्पॉन्सिबल जो भी अधिकारी होते हैं उनके बीच में समन्वय बनाए रखना और जो सूचना होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, उनके आदान प्रदान यानी कि एक्सचेंज करने के लिए ये रेस्पॉन्सिबल है। कौन? Financial stability board. Headquarter कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर बेसल स्विट्जरलैंड में है। भारत इसका मेंबर है, जी हाँ, भारत जो फाइनेंशियल स्थिरता बोर्ड है इसका मेंबर है। हेडक्वार्टर हमने देख लिया बेसल स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो भी डिसीजन होते हैं वो बाध्यकारी यानी कि बाइंडिंग नहीं होते, ये पॉइंट आपको याद होना चाहिए। इसके निर्णय बाध्यकारी नहीं होते हैं, नहीं मानो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये दोनों के बारे में देख लिया। अब एक चीज़ है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका भी जिक्र हुआ था इस रिपोर्ट में, तो इसके बारे में देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष स्थापना कब हुई थी? 1944, 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। 1944 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुई थी।
ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, इस दौरान दो संस्थाएं बनी थी, एक बनी थी आईएमएफ, दूसरी बनी थी वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक। तो अभी आईएमएफ के बारे में बात हो रही है। आईएमएफ इसकी स्थापना 1944 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में हुई थी। इसके साथ साथ में वर्ल्ड बैंक की स्थापना भी हुई थी, इसलिए इन दोनों को ट्विंस भी कहा जाता है, ब्रेटन वुड ट्विंस कहा जाता है। हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। अभी इसके जो निर्देशक है वो कौन है, इसके डायरेक्टर कौन है, ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं, अगर रहता तो कर लो। क्रिस्टलिना जिनोवा इस जॉर्जिया इसकी जो डायरेक्टर है, और फिर गो, गीता गोपीनाथ ये इसके जो डेप्यूटी डायरेक्टर होते हैं वो है गीता गोपीनाथ जी, ठीक है। अर्थशास्त्री कौन याद रखने की आवश्यकता नहीं। कार्य क्या करती है ये? फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यानी वित्तीय स्थिरता बनाए रखने के लिए कार्य करती है। जो भी देश होते हैं उनको लिए अलग अलग प्रकार से हेल्प करती है। अगर किसी देश की वित्तीय स्थिरता मतलब वो फाइनेंशियल रूप से स्थिर नहीं है, उसकी स्थिरता खराब है, तो उसके लोन ले लोन देती है, उसकी हेल्प करने का कार्य करती है। भारत को भी नाइनटीन नाइन्टी वन, उन्नीस सौ इक्यानवे में हेल्प हेल्प की थी, क्योंकि भारत में भी वित्तीय स्थिरता है वो खराब स्थिति आ गई थी, इसलिए भारत की हेल्प करी थी। तो ये पॉइंट कुछ इसके बारे में पता होने चाहिए। कौन कौन सी रिपोर्ट रिलीज करती है? वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट और वैश्विक यानी विश्व आर्थिक आउटलुक, दो रिपोर्ट इसके द्वारा रिलीज की जाती है। विश्व वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, पहली रिपोर्ट कौन सी है? वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, दूसरी विश्व आर्थिक आउटलुक। ये दो रिपोर्ट इसके द्वारा रिलीज की जाती है। ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। इससे संबंधित यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है। एक यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था एसडीआर को, एसडीआर में मतलब आईएमएफ की एक करेंसी होती है, ये करेंसी फिजिकल रूप में नहीं होती, ये करेंसी होती है ना वो डायरेक्ट मतलब ऐसी रखी जाती है, आईएमएफ में रखी जाती है, जाकि दो कोई भी देश हो वो इसके रूप में रख सकता है। तो अलग अलग प्रकार की करेंसी रखी जाती है। तो उसमें कौन सी करेंसी जोड़ी गई है, ये काफ़ी पुराना क्वेश्चन है, तो उस टाइम में नई करेंसी जोड़ी गई थी, इनमें से कौन सी जोड़ी है आपको इसका आंसर देने की कोशिश करनी, नहीं तो नीचे इसका आंसर दिया हुआ है। तो रेनबेन भी है ना, डी आंसर है, उसको जोड़ा गया था। ये 2016 में की बात है, तब इसको जोड़ा गया था। इसमें अलग अलग करेंसी होती है, जैसे कि यूएस का डॉलर है, फिर यूरो है, रेनबी है, फिर जापान की येन है, पाउंड है, इन सबको रखा जाता है। फिर इनकी अलग अलग वेटेज भी होते हैं। वेटेज कैसे, वेटेज तय किया जाता है कौन सा देश कितनी हेल्प कर रहा है। तो सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है? ऑब्वियस है डॉलर का है, फिर किसका है रेनबेन, फिर यूरो का है, फिर रेनबेन का है, फिर येन का है, फिर पाउंड का है। इस प्रकार से अलग अलग जो है उनका वेटेज है। इंडियन रुपीज़ है, इंडियन रुपीज़ है वो शामिल नहीं है इसमें एसडीआर में। तो ये कुछ पॉइंट आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है जी। फिर इससे संबंधित एक और क्वेश्चन आया है, देखो आईएमएफ है ना वो अलग अलग प्रकार की लोन देती है, तो अलग अलग जो संस्था है वो लोन देती है, इस लोन के किस क्या कहा जाता है? तो रैपिड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट और रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी ये किसके द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं? तो ये एशियन डेवलपमेंट नहीं नहीं नहीं, तो ये जो है ना अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उनके द्वारा जारी किया जाता है। तो ये कुछ पॉइंट है ना, इस प्रकार से आपको याद होने चाहिए। तो देख लो आईएमएफ है अलग अलग देशों की हेल्प करने के लिए अलग अलग चीज़ें प्रोवाइड करता है। जैसे शॉर्ट टर्म के लिए स्टैंड बाई अरेंजमेंट प्रोवाइड करवाता है, फिर उसके बाद में मीडियम टर्म के लिए ये एक्सटेंडेड फंड प्रोवाइड करवाता है, फिर रैपिड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट प्रोवाइड करता है, यानी कि तुरंत लोन की आवश्यकता होती, क्विक फाइनेंस की आवश्यकता होती, तो रैपिड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो आईएमएफ है उनके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी आईएम के आईएमएफ से संबंधित। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर।
नेक्स्ट वही पॉलिटिक्स, मोदी जी ने जो स्पीच दी थी राजस्थान में, कंट्रोवर्शियल स्पीच थी, उसके फैक्ट चेक वगैरह किए जा रहे हैं कि जो स्पीच दी थी वो सही थी या नहीं थी। नहीं देखेंगे, काम का आर्टिकल नहीं है, इग्नोर कर दो। फिर सेम इसमें भी वही बात हो रही है तो इसे भी इग्नोर कर दो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है स्टार कैंपेनर के बारे में, तो स्टार कैंपेनर से संबंधित हमारे जो संविधान में क्या प्रोविजन है और जो हमारा एक्ट है उसमें क्या प्रोविजन है। तो स्टार कैंपेनर के लिए हमारे संविधान में तो कुछ खास प्रोविजन है नहीं, बट इसके लिए एक अधिनियम बनाया गया। कौन सा अधिनियम है? लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951, इसमें इसके बारे में वर्णन किया गया है। तो क्या वर्णन किया गया है? किसी भी जो पॉलिटिकल पार्टी, जो रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है, उसके 40 सदस्य हैं, उसे स्टार प्रचारक के रूप में घोषित किया जा सकता है या नियुक्त किया जा सकता है। यानी कि मान्यता प्राप्त दल, जिन दलों को मान्यता प्राप्त है उनके 40, मैक्सिमम 40 जो सदस्य हैं उनको स्टार प्रचारक के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। और जो मान्यता प्राप्त नहीं है उनको 20, जो 20 सदस्य हैं उनको स्टार प्रचारक के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। अब इसको नियुक्त क्यों किया जाता है, क्या फायदे होते हैं? पहले तो जो स्टार प्रचारक होगा उसके ऊपर जो खर्चा होगा उसको काउंट नहीं किया जाए, यानी कि वो हवाई जहाज किसी दूसरी जगह जा रहे हैं तो उसे काउंट नहीं किया जाता है, छोटे मोटे जो एक्सपेंडिचर होते हैं वो काउंट नहीं किए जाते, तो ये फ़ायदा मिलता है। और दूसरी ये, ये भी फ़ायदा मिलता है, वो कहीं भी जाके चुनाव प्रचार कर सकते हैं। जैसे कि मोदी जी है, ये एक स्टार प्रचारक की भूमिका निभाते हैं। तो इस प्रकार से राहुल गांधी जी है, ये एक स्टार प्रचारक की भूमिका निभाते हैं। तो ये स्टार प्रचारक होते हैं जो पूरे देश में कहीं भी जाके प्रचार करते हैं। इनका एक्सपेंडिचर काफ़ी बड़ा होता है, तय नहीं किया जाता छोटी मोटी चीज़ों में। इस प्रकार से काम करते हैं स्टार प्रचारक। तो इनकी जो यात्रा व्यय वगैरह है, परिवहन वगैरह व्यय, वो उम्मीदवार के खर्च में नहीं किया जाता है, क्योंकि हर उम्मीदवार कितना खर्चा तय करेगा अपने जो चुनाव, जो भी चुनाव में जो भी वो वोटिंग कर रहा है, प्रचार कर रहा है, उसमें कितना खर्चा है वो तय, मतलब वो खर्चा फिक्स होता है, इससे ज़्यादा है वो खर्चा नहीं कर सकता है। ऐसा किसमें लिखा है? ऐसा लिखा है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, उसमें लिखा गया है कोई भी उम्मीदवार है वो अगर चुनाव लड़ रहा है तो उसका खर्चा तय किया हुआ है, इससे ज़्यादा नहीं खर्चा कर सकता। बट जो स्टार प्रचारक का खर्चा है ना वो शामिल नहीं है। अगर कोई यहाँ से उम्मीदवार लड़ रहा है दिल्ली से, ठीक है, फिर कोई स्टार प्रचारक है वो कहीं और से आके यहाँ पे प्रचार कर रहा है, स्टार प्रचारक इसके लिए प्रचार कर रहा है, तो वो इसका जो खर्चा है ना स्टार प्रचारक का, ये इस उम्मीदवार के खर्चे में शामिल नहीं किया जाएगा। ये इसके फायदे होते हैं, ठीक है जी। फिर चुनाव आयोग ने कुछ सलाह भी दी है कि स्टार प्रचारक को अपनी मर्यादा बनाए रखनी चाहिए, जाति सांप्रदायिक वगैरह जो भावना होती है उनको आहत नहीं करना चाहिए। तो उल्लंघन के भी कई मामले शामिल आए हैं, तो आप एग्जाम्पल दे सकते हो, बट ये एग्जाम्पल है डायरेक्ट नाम वाले एग्जाम्पल आपको अवॉइड करने हैं, किसी का नाम लेके यूपीएससी में लिखना नहीं है, नहीं तो नंबर कटने की संभावना रह सकते हैं। वैसे ये टॉपिक पॉइंट जो होते हैं ना, ये पॉइंट मेंस में काम आ सकते हैं, बट डायरेक्ट वहाँ पे किसी का नाम नहीं देना है, ऐसे देना है कि भड़का। कई बार क्या होता है स्टार प्रचारक कुछ ऐसी भाषण दे देते हैं जो कि हमारे जो पूरा स्ट्रक्चर है ना उसके लिए हार्मफुल हो सकते हैं, सांप्रदायिक जो भावनाएं होती है उनको भड़का सकता है, तो इनको इससे बचना चाहिए। इस प्रकार आप लिख सकते हो, स्पष्ट किसी का नाम लिखने से आपको बचना चाहिए। तो ये कुछ बात की गई है। फिर समाधान भी कुछ सुझाए गए हैं कि चुनाव आयोग को सशक्त बनाना चाहिए, इसमें कुछ संशोधन की आवश्यकता है। फिर जो स्टार प्रचारक होते हैं उनकी जवाबदेही सुनिश्चित की जानी चाहिए। अगर इस प्रकार की कोई बयानबाजी करता है जो कि सांप्रदायिक भावना को भड़का सकती है तो उनको रोकना चाहिए। जातिवाद भावना को भड़का रही तो उन्हें रोक रोका जाना चाहिए। उनके जो चुनाव प्रचार पर बैन लगा दिया जाना चाहिए। ये पूरा स्पष्ट होना चाहिए। तो ये पूरा है वो सुधार की जा सकता है। इसके संबंध ये निष्कर्ष में भी लिखा है कि हमारा जो अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यावन का, उसमें स्टार प्रचार के खर्चे को नियंत्रित करता है, सभी उम्मीदवारों से सीमा का लाभ प्रदान करता है। ये आप निष्कर्ष के रूप में, कंक्लूजन के रूप में यूज कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है ये जीएस पेपर टू में और प्रीलिम में भी काम आ सकता है। किससे संबंधित ये आर्टिकल? ये आर्टिकल है कि जो ट्रैवल की अपॉर्चुनिटी है ना वो इंडिया में ज़्यादा है, मतलब इंडियन लोग बाहर ज़्यादा जाते हैं। तो प्रीलिम में नहीं, मेंस में ज़्यादा इसके पॉइंट काम आ सकते हैं, जो कितने भारतीय वो बाहर जा रहे हैं। तो आउट आउटबाउंड यात्रा और पर्यटन एक रिपोर्ट आई है, उसके अकॉर्डिंग जो भारतीय लोग हैं वो दूसरे देशों में घूमने के लिए ज़्यादा जाते हैं। इसके लिए कई उन देशों को बहुत ज़्यादा फायदा भी होता है। तो ऐसी रिपोर्ट में बताया गया। तो अस्सी मिलियन जो पासपोर्ट है विश्व स्तरीय सब तेज़ी से विकास कर रहे हैं, उसमें भारत सबसे नंबर वन है। भारतीय लोग काफ़ी बड़ी संख्या में बाहर जाते हैं, काफ़ी नंबर्स में संख्या में ये जो पैसे खर्च करते हैं, ये सब चीज़ें देखे गए हैं। कहाँ ज़्यादातर लोग जाते हैं? ज़्यादातर जो भारतीय जाते हैं वो यूरोप में जाते हैं, फिर अमेरिका, फिर ऑस्ट्रेलिया, बाकी जो नॉर्थ जो ईस्टर्न है आसियान के देश है वहाँ जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा कहाँ जाते हैं? यूरोप में जाते हैं। ये सारी इसमें बात की गई है। सरकार को कोशिश की जानी चाहिए कि बाहर से लोग यहाँ आए, यहाँ के लोग वहाँ जा रहे हैं, उससे हमें कम फायदा होता है। तो ऐसी प्रयास किया जाना चाहिए कि बाहर से भी लोग यहाँ पे टूरिज्म के लिए आए। इससे संबंधित अलग अलग रिपोर्ट दी गई है। भारत में टूरिज्म की क्या स्थिति है? भारत में टूरिज्म की बात करें तो एक रिपोर्ट है विश्व यात्रा और पर्यटन परिषद की रिपोर्ट, उसके अकॉर्डिंग जो भारत की टोटल जीडीपी है ना, उसमें जो जीडीपी के अकॉर्डिंग बात करें तो दसवां स्थान आता है। जीडीपी के स्थान मतलब जीडीपी में जो टूरिज्म का कंट्रीब्यूशन है उसके अकॉर्डिंग भारत का दसवां स्थान आता है। भारत की जीडीपी में जो टूरिज्म का योगदान है वो सिक्स पॉइंट एट परसेंट भारत का जीडीपी में जो टूरिज्म का योगदान है। और भारत की जो जीडीपी है उसमें तो योगदान है ही, साथ ही साथ में ये बहुत बड़ी मात्रा में रोजगार भी प्रोवाइड करता है। आठ परसेंट कुल रोजगार है वो टूरिज्म यानी पर्यटन के सेक्टर से मिलते हैं, यानी उनचालीस मिलियन लोगों को नौकरियां मिलती है टूरिज्म से। अब भारत में कई सारी जो है साइट्स हैं वो यूनेस्को की धरोहर सूची में भी शामिल है। टोटल कितनी है? चालीस जो है साइट्स है वो धरोहर की सूची में शामिल है। लेटेस्ट कौन सी है? धोलावीरा और रामपा मंदिर है वो इसमें शामिल की गई है लेटेस्टली। फिर ये महत्व के बारे में बात करें तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इतना टूरिज्म बूस्ट कर रहे हैं, इस पर ध्यान दे रहे हैं, इसका महत्व क्या है? तो ये हमारी जो सर्विस सेक्टर है उसमें हेल्प करेगी। जो फॉरेन जो करेंसी वगैरह है, फॉरेन मुद्रा है, विदेशी मुद्रा, वो भारत में आएगी। साथ ही साथ जो हमारे विरासत वगैरह है, हमारी हेरिटेज है, उनका संरक्षण होगा, हमारी जो सांस्कृतिक गौरव है उसका नवीनीकरण होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास होगा, मान्यता मिलेगी, कूटनीतिक संबंध अच्छे होंगे, हमारी जो जीडीपी है वो उसमें हेल्प मिलेगी, साथ ही साथ में रोजगार जनरेट होंगे। तो अगर इको टूरिज्म बढ़ती है, साथ साथ किसी भी प्रकार का टूरिज्म बढ़ता है तो बेनिफिट बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। इसलिए टूरिज्म पे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए। चैलेंजेस क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, सुरक्षा की दृष्टि से कमी है, हमारे पास में ट्रेनिंग ट्रेन जो होता है ना, लोग जो दिखा सके, गाइड कर सके, उनका अभाव है, मूलभूत सुविधा नहीं है, मौसम नहीं है। तो इन सब चीज़ों पे फोकस करना चाहिए। इन सब चीज़ों में सुधार करके टूरिज्म को बढ़ाया जा सकता है। और कहीं कहीं पहले भी की गई है भारत के द्वारा, कौन कौन सी पहल की गई है? स्वदेश दर्शन योजना है, तीर्थ यात्रा कायाकल्प योजना चलाई जा रही है, प्रतिष्ठित पर्यटन भ्रमण है, भ्रमण है, साथ ही साथ में बौद्ध सम्मेलन है, देखो अपना देश, इस प्रकार की पहल भी भारत सरकार के द्वारा की गई है ताकि भारत में टूरिज्म बढ़ सके। तो ये पूरा आर्टिकल इससे संबंधित था। अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बात हुई थी क्योंकि इसकी रिपोर्ट में ही ये सारी चीज़ों का जिक्र हुआ है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बात करें, विश्व आर्थिक मंच के बारे में बात करें तो विश्व आर्थिक मंच की स्थापना 1971 में हुई थी। स्थापना कब हुई थी? 1971 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। कार्य क्या करता है? कार्य क्या करता है? ये विश्व आर्थिक मंच सार्वजनिक और निजी सहयोगियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में कार्य करता है। ये फॉर्म है ना, एक आकार देता है, राजनीतिक, व्यापारिक और सांस्कृतिक रूप से समाज के नेता हैं उनको शामिल करके अलग अलग चीज़ें अलग अलग प्रकार से एक दूसरों की हेल्प करता है। ये अलग अलग प्रकार की रिपोर्ट भी जारी करता है। कौन कौन सी रिपोर्ट जारी करता है? ये एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स जारी करता है, ग्लोबल कॉम्पिटेटिवनेस इंडेक्स जारी करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये जो रिपोर्ट है ना, ग्लोबल कॉम्पिटेटिवनेस रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। ग्लोबल आईटी रिपोर्ट ये भी इसके द्वारा। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट ये भी इसी के द्वारा, ये भी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। फिर ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट ये भी इसी के द्वारा। Global travel and tourism report ये भी इसी के द्वारा जारी की जाती है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत का 51 नंबर है। ग्लोबल टूरिज्म एंड ट्रेवल में भारत का 51 नंबर है। तो ये भी कुछ पॉइंट आपको याद होने चाहिए। कौन कौन सी रिपोर्ट जारी की जाती है ये तो प्रमुख आपको याद होना ही चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो डब्ल्यू एच ओ ने एक वैक्सीन है जिसको अभी आइडेंटिफाई कर दिया, इसका हम जिक्र कर चुके हैं ऑलरेडी, हम इसको पढ़ चुके हैं यूवी कॉल एच के बारे में। ये ये जो वैक्सीन है किससे संबंधित थी, हमने दो दिन पहले ही पढ़ा था। यूवी चॉल एस जो वैक्सीन है वो किसके लिए रेस्पॉन्सिबल थी, कौन सी जो बीमारी उसके लिए ये वैक्सीन दी जाती है। तो ये हेजा कोलेरा जो बीमारी उनके लिए दी जाती है। डब्ल्यू एच ओ ने अभी इसको परमिट दे दी है। हेजा के लिए पहले भी ऑलरेडी कुछ कई वैक्सीन थी, कुछ कुछ वैक्सीन थी, जैसे कि हेजा के लिए ओ वी थी, ओ सी वी वैक्सीन थी, डुक्रोल है, सांचोल है, अभी यूवीचोल प्लस वैक्सीन है। ये तीन चार वैक्सीन अवेलेबल है। ये इसकी वैक्सीन के बारे में बात करें तो ये मौखिक रूप से दी जाती है। वैसे वैक्सीन कैसी इंजेक्शन से दी जाती है, बट ये मौखिक यानी मुंह से दी जाती है। हेजा के बारे में बात करें तो ये डायरिया है, ठीक है। ये विब्रियो नामक जो बीमारी होती है ना, विब्रियो नामक जो जीवाणु होता है, बैक्टीरिया होता है, इससे ये फैलता है। दूषित खाना वगैरह है उसको अगर खाओगे पियोगे तो उससे भी फैल सकता है। खतरा बहुत ज़्यादा है, पानी पीने से होता है, उल्टी है, वॉमिटिंग वगैरह ये सारी चीज़ें हो सकती है। और ये कहाँ देखने को ज़्यादा मिलता है? अफ्रीकी देशों में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये वैक्सीन के बारे में था, यूवीचोल एस वैक्सीन के बारे में हम ऑलरेडी इसके बारे में जिक्र कर चुके हैं, तो इसको वापस रिवाइज करने का मतलब नहीं, एक बार थोड़ा बहुत पॉइंट देख लिया, इसको आप वापस देख सकते हो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है एक फोर्ट के बारे में। कौन सा फोर्ट है? फालना फोर्ट है। तो न्यूज़ में क्यों है कि एएसआई ने इससे संबंधित कुछ प्रमोट करने का कार्य किया है, तो न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हम देखेंगे फालना फोर्ट के बारे में। पन्हाला फोर्ट यानी पन्हाला किला। पन्हाला किला इंपॉर्टेंट क्यों है?
है ना, हिस्ट्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट जाता है, प्रीलिम से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। ऐसे जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, प्रीलिम डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र में स्थित है। इसका हिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि देखो बात करें ना, इसकी हिस्ट्री काफ़ी पारंपरिक रूप से चली आ रही है, पारंपरिक रूप से चली आ रही है। जैसे ये ऋषियों को माना जाता है कि यहाँ पे जो पराशर ऋषि है उनसे जुड़ा हुआ है किला। यहाँ पर पराशर ऋषि है वो निवास करते थे, नाग वो स्नैक वगैरह सांप वगैरह होते हैं वो यहाँ पर निवास करते थे। उसके बाद में क्या होता है, ग्यारहवीं सेंचुरी में किंग थे, शासक भोज थे, ये शिलाहारा वंश थे, इन्होंने इसका निर्माण करवाया था, इसे किले का रूप दिया था। बाद में कई सारे जो राजवंश आए, जैसे कि यादव, बहमनी आए, फिर मुगल आए, फिर मराठा आए, इन्होंने इन पे राज करते रहे। जो भी शासक बना उसने इन पर इस पे रूल जरूर किया था। ये जो किला था उसको जरूर जीता था, काफ़ी इंपॉर्टेंट किला है। इसकी जो इसके ऊपर एक ऐसा भवन नाम आकृति बनी हुई है, जहाँ पर क्या होता है जिसे डांसिंग गर्ल टावर कहा जाता है। ये जो इसका ऊपर का स्ट्रक्चर है इस पर डांसिंग गर्ल टावर कहा जाता है। इसकी स्थापना पंद्रह सौ इक्यानवे में फिफ्टीन नाइन्टी वन में एक शासक थे आदिल शाही सेकंड, ये इब्राहिम शासक आदिल शाही शासक थे, इन्होंने इसका निर्माण करा था पंद्रह सौ इक्यानवे में। तो यहाँ इसे डांसिंग गर्ल कहा जाता है, डांसिंग गर्ल टावर कहा जाता है। इसका जो प्लास्टर है काफ़ी नाजुक है और इसके अंदर एक अन्नगार भी बना भरा हुआ है, मतलब यहाँ पर है ना अन्नगार का भंडार बना हुआ है, जिसे धर्म कोठी कहा जाता है। और शीर्ष के ऊपर जाने के लिए एक सीढ़ी भी बनी हुई है, इस प्रकार की एक सीढ़ी भी बनाई जाए ऊपर जाने के लिए। तो यहाँ पर यहाँ पे जाओगे ना ऊपर, तो ऊपर ये यहाँ पर डांसिंग गर्ल टावर बना हुआ है। ये किसने पंद्रह सौ इक्यानवे में आदिल शाह ने बनाया था। और एक सीढ़ी बनी हुई, इस साइड में एक कोठी बनी हुई है जिसे कहा जाता है अन्नागार, मतलब वहाँ पे अन्न वगैरह रखा जाता था। इस प्रकार से ये बना हुआ, काफ़ी पुराना है, काफ़ी लंबा इतिहास है। तो ये थोड़ा बहुत इस आइडिया होना चाहिए कि पलाना फोर्ट है कहाँ पर, महाराष्ट्र में है, किसने बनाया था, थोड़े बहुत पॉइंट आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो है कश्मीर की जादुई कालीन के बारे में। सबसे पहले क्यों न्यूज़ में अभी है ना इसको जो जो श्रीनगर है वहाँ पर एक क्या दरगाह है, वहाँ पर इस कालीन को बिछाया गया था, तो इसलिए ये सुर्खियों में आ गई। इस कालीन के बारे में बात करें तो ये काफ़ी इसका इतिहास लंबा है। हम बात करते हैं ना जहाँ पर ईरान के शासन का, तो ईरान का काफ़ी लंबा इतिहास है, उसके साथ साथ चला रहा। तो ये काफ़ी पहले ईरान में काफ़ी फेमस थी, ये जो कालीन बनाने की कला ईरान में काफ़ी फेमस थी। बाद में क्या ईरान से जो भी वहाँ के जो भी बुनाई करते थे, जो कुताई करते थे, वहाँ पे जो ये कालीन वगैरह बनाते थे, उनको जो भी कारीगर थे उनको उठा के जो इंडिया लाए गए, भारत में जम्मू कश्मीर में राजा जो राजा थे वहाँ के, उन्होंने जम्मू कश्मीर में बसा दिया, तो वहाँ पर इसकी शुरुआत हो गई। तो इस कालीन की शुरुआत है वो कश्मीर जादुई कला भी कहा जाता है, काफ़ी जटिल है, इसे बनाना काफ़ी टफ है। इस जो ये पर स्पेसिफिक कालीन की बात करें, ये बहत्तर फीट लंबी है और चौड़ी चालीस फीट है। वेट किसका सोलह सौ किलो इसका वेट है। तीन करोड़ से अधिक इसमें गांठें बनी हुई, कालीन बनाने के लिए गांठें बनी हुई है। कारीगर काफ़ी लंबे समय तक कार्य, चार साल तक इसका कारीगरी चली थी तब जाके इसे बना है। और इसमें कई सारी जो भी इसके कारीगर थे, तो ये ईरान से डायरेक्ट इसकी कॉम्पिटिशन है। ईरान में पहले काफ़ी बनता था, तो ईरान से काफ़ी ज़्यादा इसकी कॉम्पिटिशन है। इसके इतिहास के बारे में बात करें, पहले इसकी शैली देख लेते हैं किस प्रकार की इसकी शैली। तो इसकी शैली के बारे में बात करें तो ईरान का शहर है कासान, ईरान में एक सिटी कासान, तो कासान की सिटी की ये शैली है। मतलब पहले ये ईरान में फेमस थी इस प्रकार की इस प्रकार की जो शैली है वगैरह तो ईरान में फेमस थी, बाद में ये भारत में आ गई। तो ईरान का पहला रूम फारस था, फारस में एक सिटी थी कासान, कासान से ये चला आ रहा था, तो वहाँ से ये अभी इंडिया में आ गई। ऐतिहासिक क्या है, इस, जो इसकी हिस्ट्री क्या है, जैन उल अदाबिन ये थी एक पंद्रहवीं सदी से किंग थे, ठीक है, जिनका नाम था जैन उल अदाबिन। इन्होंने क्या था, फारस से जो भी कारीगर थे उनको भारत बुलाया गया, कश्मीर में बसाया, बाद में यहाँ पर इसकी शुरुआत थी। तो पहले यहाँ पर कश्मीर में क्या बनती थी, शॉल बनती थी, शॉल से बाद में इन्होंने कालीन बनाना स्टार्ट कर दिया। तो काफ़ी अच्छी परिस्थिति की ये बनती है कालीन। पहले पश्मीना जो शॉल है ये कश्मीर की काफ़ी फेमस शॉल है, कश्मीर में ये बनती थी और बाद में ये शॉलिन बनी जाएगी। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, यूरोप में जो है भारत पे यूरोप का शासन हो गया था, तो यूरोप में अलग अलग प्रकार के करके आने पड़े थे, लूम्स आने लगे थे, जिसकी वजह से ये इनकी जो वैल्यू थी वो ख़त्म होने लगी। लेकिन बाद में जो यूरोप में इसको काफ़ी पसंद भी किया जाने लगा, ब्रिटिश ने मतलब वहाँ पर इसको मान्यता दी, काफ़ी पसंद किया जाए, काफ़ी प्रशंसा की, काफ़ी अवार्ड मिले। तो इसके बाद में वापस इसकी जो टेक्नोलॉजी आने लगी, लोग इस पर काम भी करने लगे थे। रहस्य क्या, काफ़ी तरीके से बनाया जाता है, सीक्रेट इसका ब्लू प्रिंट होता है, काफ़ी तरीके से बनाया जाता है, ये सारी चीज़ें इसके रहस्य है। अब गवर्नमेंट कुछ प्रयास भी कर रही है कि इनको बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए भी जो बुनकर वगैरह होते हैं, कालीन बनाते हैं, गवर्नमेंट इनको बढ़ाने के लिए भी कई प्रयास कर रही है। जैसे कि प्रधानमंत्री ने एक स्कीम चलाई है जिसका उद्देश्य क्या, कौशल और उद्यमिता विकास मंत्रालय के अंतर्गत एक स्कीम चलाई ताकि उनका विकास किया जा सके, उनको बढ़ावा दिया जा सके, जो इस प्रकार के काम कर सके। और कारीगर उनको शिक्षा भी दी जाती है, उनको ट्रेनिंग भी दी जा रही है, साथ ही साथ में इनको जीआई टैग भी दिया गया। कश्मीर जो कालीन है उनको जीआई टैग दिया ताकि क्या कोई और इसका जो न कर सके, भाई ये हमारी कालीन है, ये कश्मीर की कालीन है, ऐसी मांग न कर सके और इनको बढ़ावा भी मिले, इसका टूरिज्म भी बढ़े, बाहर से लोग आए और बाहर इसका एक्सपोर्ट भी बढ़े। तो इसके लिए गवर्नमेंट इसकी कोशिश भी कर रही है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन भी है कि ये भौगोलिक सूचना जीआई टैग है वो कौन प्रदान करता है, इससे संबंधित है और किस किस को प्रदान किया गया। तो जीआई टैग से संबंधित क्वेश्चन आते हैं, जीआई टैग किस किस को मिला, जो भी न्यूज़ में उसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। जीआई टैग जो रिसेंटली मिला है उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो तेलंगाना में कुछ पुरातात्विक स्थल खोजे गए इससे संबंधित है। तो क्यों न्यूज़ न्यूज़ में न्यूज़ में इसलिए कि तेलंगाना में कुछ आर्कियोलॉजिकल साइट्स खोजी गई है, इसलिए ये सुर्खियों का विषय है। तो ये तीन अलग अलग साइट्स खोजी गई है। हम बात कर लेते हैं पहले साइट्स की। पहले साइट से वो लोह युग युग यानी कि आयरन एज है ना, उससे संबंधित है। आयरन एज का महापाषाण जो स्थल है उससे संबंधित है। यहाँ पर 200 से अधिक स्मारक खोजी गई है। इसमें जो स्थल है ना, इसमें एक एक अलग प्रकार की स्मारक खोजी गई जिसे डोलेनोमाइट सिस्टम कहा जाता है। ये जो सिस्टम है ये भारत में अन्य कहीं पर भी नहीं मिलता है। तो यहाँ पर लोह युग का एक महापाषाण कालीन स्थल खो गया खोजा गया है। इसमें 200 से अधिक स्मारक बनी हुई है। इसमें एक विशेष प्रकार की स्थल है या स्मारक है, इस स्मारक को डोलोनोमाइड, डोलोनोमाइड आप नाम याद रखना, डोलोनोमाइड क्या है? डोलोनोमाइड एक स्मारक है। ये कहाँ पर खोजी गई है? ये तेलंगाना में खोजी गई, अभी खोजी गई है तेलंगाना में। कौन से एज से संबंधित है? ये आयरन एज से संबंधित है, ठीक है जी, महापाषाण काल के आयरन एज से संबंधित है। अब ये कहाँ पर खोजी गई? तेलंगाना का एक गांव है जिसका नाम है ओरोगुट्टा गांव है, वहाँ पर खोजी गई है, ये सिस्टम खोजी गई। अब डोलेनोमाइड सिस्टम के बारे में बात करें तो ये एक कैपस्टोन है, यानी कि ये एक आकार है, ये वर्गाकार या आयताकार इस प्रकार की आकृति है, इस प्रकार की आकृति से बना हुआ, कोई विशेष स्पष्ट आकृति नहीं है, या तो इस प्रकार की भी हो सकती है, इस प्रकार की हो सकती है। इसकी जो कब, मतलब इसके टाइमलाइन की बात करें कब का ये, तो ये हज़ार बीसी यानी कि आज से पैंतीस सौ साल पुराना है। आज 2024 चल रहा है और हज़ार बीसी मतलब ये पैंतीस सौ साल पुरानी आकृति जो अभी खोज गए हैं ना पुरातात्विक स्थल जो पहला खोजा गया है, ठीक है, डोलोनोमाइट और लो युग से संबंधित जो खोजे गए दो सौ स्थल, ये पैंतीस सौ साल पुराने हो सकते हैं, ठीक है जी। अब इसकी समानता है यूरोप में जो पेशन चैम्बर है उससे भी की जा सकती है, और मेगालिथिक एज में जो आयताकार वर्ग वगैरह खोजे गए थे, वर्ताकार और आयताकार खोजे गए थे, उनसे संबंधित भी हो सकते हैं। दो और अलग भी स्थल भी खोजे गए हैं, उसमें एक पहला है देवरबंद मुल्ला, ये देवर मुद्दा है, ये कहाँ पर खोजा गया? ये भी तेलंगाना में ही खोजा गया। यहाँ पर क्या मिले? यहाँ पर मत, जो मनुष्य और घरेलू जानवर होते हैं, मनुष्य घरेलू जानवर, उनके साथ साथ हथियार भी मिले हैं, जानवरों के चित्र भी मिले, ये सारी चीज़ें मिली। कहाँ पर मिली? देवरबंद मुल्ला साइट है, यहाँ पर मनुष्य हथियारों की साइट, घरेलू जो जानवर होते हैं उन सब जानवरों के चित्रण मिले। ये सब चित्र मिले, इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है ये एक मिसोलिथिक यानी कि मध्य पाषाण काल की साइट से आठ हज़ार से तीन हज़ार ईसा पूर्व की साइट से, ठीक है। तो दो चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। जो इस प्रकार की हिस्ट्री की चीज़ें न्यूज़ में आती हैं वो एग्जाम के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो दो चीज़ें मिली है, पहली तो एक मध्य पास महापाषाण काल से संबंधित है, लौह युग से संबंधित है, डोलोमाइट साइट है, वो इसमें मतलब महत्वपूर्ण हो जाती है। उसके बाद में एक देवरबंद मुल्ला साइट है, यहाँ पर जो जानवर वगैरह उनके चित्र भी मिले हैं। तो दो पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके बाद में चलते हैं जियो फेंसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। क्यों न्यूज़ में? न्यूज़ में इसलिए है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारत का जो निर्वाचन आयोग है, उसने अपनी वेबसाइट है उसकी पहुंच विदेशों से, विदेशों मतलब कोई बाहर का देश का व्यक्ति है वो इसकी साइट नहीं खोल सकता है, क्योंकि इसकी साइट को बैन कर दिया, प्रतिबंध कर दिया, ब्लॉक कर दिया गया। तो बाहर बैठा व्यक्ति है, मतलब अमेरिका में कहीं दूसरे देश में बैठा है, वो भारत के जो इलेक्शन, इलेक्शन या निर्वाचन आयोग है उसकी जो साइट है उसको नहीं खोल सकता है। ऐसा क्यों किया? ऐसा भी इलेक्शन चल रहे हैं तो साइट को हैक कर दे या फिर कुछ नुकसान न पहुंचा दे, इस सुरक्षा कारणों से इसे इस प्रकार से ब्लॉक कर दिया गया। तो इसे जियो फेंसिंग कहा जाता है। अब जियो फेंसिंग क्या होता है? जियो फेंसिंग इस प्रकार से होता है कि जो साइट्स होती है, वेबसाइट होती है, उनको सुरक्षा प्रदान करने के लिए उनको ब्लॉक कर दिया जाता है। साइट को सुरक्षा प्रदान करने के लिए बाहर के देशों में उसकी पहुंच को ब्लॉक कर दिया जाता है, ताकि बाहर के देशों में जो भी व्यक्ति बैठे हैं वो उस साइट पे अप्रत्यक्ष रूप से किसी भी प्रकार का साइबर हमला न कर सके। मतलब वैसे तो वो साइबर हमला कर सकता है, पर काफ़ी हद तक इस प्रकार से बचाया जा सकता है, जिसे जियो फेंसिंग कहा सकता है। अगर किसी को वहाँ से साइट ओपन करनी है तो उसे वो साइट ओपन नहीं होगी, उसके परिणाम ओपन नहीं होगी। मतलब आप अमेरिका में जाके, पाकिस्तान में जाके, किसी और देश में जाके इलेक्शन कमीशन की साइट को ओपन करोगे तो वो ओपन नहीं होगी, वहाँ पर आपको परिणाम नहीं देखेंगे। इस प्रकार से जो साइबर अटैक होते हैं उससे बचाने के लिए इसको यूज़ किया जाता है जियो फेंसिंग को। बट इसका नुकसान भी है कि अगर किसी को अच्छे तरीके से यूज़ भी करना है तो वो भी नहीं कर पाएगा। ये प्रकार होता है जियो पर, ये जी, जियो फेंसिंग होता है। तो जियो फेंसिंग टर्म क्या होती है? जियो फेंसिंग टर्म ये होती है कि वेबसाइटों को जो भी बाहर की टेक्नोलॉजी होती है, साइबर अटैक वगैरह होते हैं, उनसे बचाने के लिए इस प्रकार से साइट को दूसरे देश में बैन कर दिया जाता है, इसे रोका दिया जाता है, इसे जियो फेंसिंग कहा जाता है। ठीक है जी, ये जियो फेंसिंग से संबंधित हमारा आर्टिकल था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ट्रांस ओशियनिक अभियान पर महिला, भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया था, इससे संबंधित है। तो क्या हुआ था, भारत मतलब अलग अलग प्रकार की सागर परिक्रमा करते हैं। मतलब इसमें क्या होता है, भारत चारों ओर जो सागर है उसमें अपनी जो क्रू को भेजता है, नौसेना के जो भी है उनको भेजता है। तो इस बार क्या किया था, महिलाओं को भेजा गया था। इस प्रकार की शुरुआत है भारत नाविका सागर परिक्रमा के तहत किया था, 2017 में इसकी शुरुआत की थी। तो अब की बार जो है उसमें महिला को भेजा गया था, यानी कि भारत की आईएनएस तारिणी है उसमें दो महिला नौसेना कमांडर है उनको भेजा गया था। ये दो महीने का पूरा चक्कर लगा के जो ट्रांस ओशियनिक एक्सपेंडेशन है, अंतर महाद्वीपीय मिशन, उसको पूरा करके गोवा लौट आई है। इस प्रकार से ये पहली महिला बन चुकी है जो इस प्रकार के प्रोग्राम में शामिल हुई थी। ये मॉरिशस का जो भी दल है उनके साथ शामिल हुई थी, वहाँ ट्रेनिंग भी ली थी। इससे क्या था, दोनों देश मतलब भारत और मॉरिशस के संबंधों में भी अच्छी सुधार आएंगे, दोनों के संबंध अच्छे होंगे और लैंगिक समानता को भी बढ़ावा मिला है। भारत इसका जो नेक्स्ट फेज है वो अभी सितंबर 2024 में शुरू करेगा। सागर परिक्रमा जिसे फोर्थ कहा जा रहा है वो अभी शुरू किया जाता है। आईएनएस तारिणी के बारे में बात करें तो ये आईएनएस मेहंदी के बाद में दूसरी नौसेना सेलिब्रेट है जिसका उपयोग है वो परिक्रमा में किया जाता है। देश के चारों जो समुद्र है समुद्र को पूरा करने में, उसकी परिक्रमा करने में इसका उपयोग किया जाता है। तो आईएनएस तारिणी के बारे में पता होना चाहिए, आईएनएस मेहंदी के बारे में पता होना चाहिए, ये अभियान क्या है उसके बारे में पता होना चाहिए और नाविका सागर परिक्रमा क्या है उसके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है जी। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो नोटो के बारे में, national organ tissue transplant organisation के बारे में। क्यों न्यूज़ में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने एक निर्देश दिया है कि कोई भी व्यक्ति है, चाहे जीवित हो चाहे मृत हो, उनकी अगर ऑर्गन को ट्रांसफर करना है, एक ऑर्गन को दूसरे किसी को डोनेट करना है, ट्रांसप्लांट करना है, तो उसके लिए नोटो आईडी की आवश्यकता होगी। यानी कि नोटो है जो संस्था है वो आईडी प्रोवाइड करेगी, उस आईडी की आपको पास कॉपी मतलब वो आईडी है तभी आप किसी को जो अपने ऑर्गन है वो डोनेट कर सकते हो, या कोई दूसरा व्यक्ति वो आपको ऑर्गन डोनेट कर सकते हैं। मतलब ऑर्गन देने वाले और लेने वाले दोनों के पास में नोटो आईडी होनी चाहिए। तो नोटो आईडी क्या है, ऑर्गन ट्रांसप्लांट करने के लिए, ऑर्गन का एक्सचेंज करने के लिए, ऑर्गन देने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। तो ये नोटो आईडी के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। नोटो आईडी किससे संबंधित है? नोटो आईडी है वो ऑर्गन को ट्रांसप्लांट करने के लिए एक आईडी है। किसने इसकी शुरुआत करी है? हेल्थ मिनिस्टर ने कहा है कि इस प्रकार का होना चाहिए आईडी। और नोटो के बारे में बात करें तो नोटो जो परिवार स्वास्थ्य जो कल्याण मंत्रालय उसके अंतर्गत एक संस्था है जो क्या करती है, अंगों के ट्रांसफर है, जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट है उनसे संबंधित नेटवर्क वगैरह समन्वय बनाने का कार्य करती है, उन्हें रोकने का कार्य करती है। अगर ऑर्गन का ट्रेड हो रहा है तो उसे रोकने का कार्य नोटो द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है महानदी के बारे में, न्यूज़ इंपॉर्टेंट है नहीं, महानदी के बारे में बात करें, ओरिजिन कहाँ से होता है, ओरिजिन इसका छत्तीसगढ़ का एक डिस्ट्रिक्ट है धनवंतरी, वहाँ से एक होता है। बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है। कौन कौन से राज्य में इसका बेसिन है, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में इसका ओरिजिन, मतलब ये बेसिन है। तो बेसिन के बारे में आइडिया होना चाहिए, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में ओरिजिन है, मतलब इसका बेसिन है। सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है, ट्रिब्यूटरीज कहाँ कहाँ से आती है ये भी पता होना चाहिए। तो शिव, शिवनाथ, हसदो, मांद, ईब, टेल, ओंग, जोंक, ये इसके ट्रिब्यूटरीज है। पर परियोजना कौन कौन सी, हीराकुंड बांध है वो महानदी पर है, और महानदी जलाशय परियोजना ये महानदी पर है। यहाँ पर सतकोसिया टाइगर रिजर्व और बेलेसपल्ली वन्य जीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वो भी यहीं पे बना हुआ है। तो ये महानदी के बारे में कुछ फैक्ट थे, आपको आइडिया इसके बारे में होना चाहिए। रट्टा मारो जिंदाबाद, बस इसमें तो रट्टा मारो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो जीनोमिक अकार्डियंस के बारे में, क्यों न्यूज़ में एक वायरस है एमपॉक्स, इसने जो जीनोमिक्स अकार्डियंस होता है इसकी सहायता से अपना जो परिवर्तन जो पूरा तरीका था उसमें बदलाव करके इंसानों पे अटैक कर रहा है। तो हम बात कर लेते हैं जीनोमिक्स अकॉर्डियंस होता है क्या। जीनोमिक्स अकॉर्डियंस में क्या होता है, कोई भी वायरस होता है उसके जीन होते हैं, जैसे उसमें क्या क्या किया जा सकता है, एक तो एम्प्लीकेशन यानी कि जीन में परिवर्तन किया जा सकता है, दूसरा म्यूटेशन यानी उत्परिवर्तन किया जाता है, तीसरा रिडक्शन। तो तीन पॉइंट से जीन में परिवर्तन किया जा सकता है किसी भी वायरस की। तो जीन होता है उसमें एम्प्लीकेशन यानी परिवर्तन, उत्परिवर्तन, म्यूटेशन और रिडक्शन की सहायता से जीन को हम चेंज कर सकते हैं, उस पूरा जो वायरस है उसके गुणों को परिवर्तन कर सकते हैं। अब ये जो वायरस है ये क्या करता है, जीन में परिवर्तन कर सकता है, यानी कि जीन है उसमें एम्प्लीकेशन कर सकता है। एम्प्लीकेशन क्या होता है, जीन की जो कॉपीज होती है, ठीक है, एक जीन है उसकी कॉपी को बढ़ा देगा, मतलब एक को दो तीन चार इस प्रकार से जीन की कॉपी को बढ़ाता जाएगा। बढ़ाने से क्या होगा, अब मेरे मैं पहले इसको जानता था जिसकी दो आंखें थी, एक नाक, इस प्रकार का व्यक्ति था, उसको मैं जानता था। अब इसने जीन को परिवर्तित कर दिया, अब इसकी चार आंखें हो गई, दो नाक हो गई, अब मैं पहचानूंगा नहीं ये तो ऐसा था, ऐसा कैसे हो गया। तो ये जीन की जो परिवर्तन करता है, जीन का एप्लीकेशन करता है, यानी कि जीन में कॉपी बढ़ा देता है, जिससे क्या होगा, जिससे जो हमारी प्रतिरक्षा तंत्र होगा, ठीक है, हमारा जो पूरा सिस्टम, इम्यून सिस्टम, वो इसको पहचानेगा नहीं। हमें कोई वैक्सीन दी गई वो इसको पहचानेगा नहीं, तो उसको मार नहीं पाएंगे। ये वैक्सीन, ये वायरस इस प्रकार से जीन परिवर्तन करते हैं। ये प्राकृतिक नेचुरल रूप से भी होता है, ये कृत्रिम बाहर के रूप से भी किया जा सकता है। इससे क्या होता है, एंटीबॉडी वगैरह इस वायरस को पहचान नहीं पाती और ह्यूमन पे अटैक कर देता है। तो एमपैक्स वायरस है, ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस है, वो इस प्रकार से जीन परिवर्तन कर रहा है ताकि इंसान इसको पहचान ना सके और इंसान की जो जो सिस्टम है, पूरा जो एंटीबायोटिक सिस्टम है उसको पहचान नहीं पाता और इंसान पे अटैक करता है। तो एमपॉक्स वायरस के बारे में आइडिया होना चाहिए। साथ ही साथ में बात करते हैं जीनोमिक्स अकॉर्डियंस के बारे में बात होना चाहिए। जीनोमिक्स अकॉर्डियंस क्या होता है, जीनोमिक अकॉर्डियंस में जीन में परिवर्तन करना, परिवर्तन करके करना, उत्परिवर्तन करके करना, रिडक्शन करके करना। परिवर्तन में क्या होता है, परिवर्तन में जीन की कॉपियाँ बनाना। तो ये होता है जीनोमिक्स अकॉर्डियंस के बारे में। नेक्स्ट है पिंक हाइड्रोजन। पिंक हाइड्रोजन क्या होता है, नाभिकीय ऊर्जा होती है ना, ठीक है, नाभिकीय ऊर्जा में इसका उपयोग पिंक हाइड्रोजन बनाने में किया जाता है। मतलब नाभिकीय ऊर्जा होती है जहाँ पर क्या होता है, बड़े बड़े नाभिकों के वो चलते हैं, यानी बड़े बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं। अब ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं ना, अब ये क्या करते हैं, एनर्जी को जनरेट करते हैं। तो इसमें क्या होता है, इस एनर्जी का उपयोग है ना वो हाइड्रोजन बनाने किया जाता है, यानी कि नाभिकीय ऊर्जा, यानी कि न्यूक्लियर एनर्जी है ना उसके उपयोग से पिंक हाइड्रोजन बनाया जा सकता है। तो पिंक हाइड्रोजन बनाने के बारे में बात करें तो नाभिकीय ऊर्जा के द्वारा इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस किया जाता है, जिसके माध्यम से पिंक हाइड्रोजन बनाया जाता है। पिंक हाइड्रोजन को पर्पल हाइड्रोजन और रेड हाइड्रोजन भी कहा जाता है, ठीक है जी। इसका उपयोग कैसे किया जाता है, कैसे बनता है ये, जब परमाणु रिएक्टर होता है, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर होता है, उसे एनर्जी जनरेट होती है, एनर्जी जनरेट से क्या होता है, हाइड्रोजन बनते हैं। अब ये हाइड्रोजन का उपयोग करके ये पिंक हाइड्रोजन बन जाता है। तो इस ये काफ़ी मतलब ये काफ़ी ट्रेन होते हैं, जो ये हाइड्रोजन बनते हैं ये काफ़ी ट्रेन होता है, इसका उपयोग है वो एनर्जी में किया जा सकता है, भाप में किया जा सकता है, ये सारी जो चीज़ें पिंक हाइड्रोजन द्वारा की जाती है। तो हाइड्रोजन के कौन कौन के प्रकार होते हैं, ग्रीन हाइड्रोजन होता है, ब्लू हाइड्रोजन होता है, ग्रे हाइड्रोजन होता है, पिंक हाइड्रोजन होता है। तो पिंक हाइड्रोजन किससे बनाया जाता है, न्यूक्लियर एनर्जी की सहायता से बनाया जाता है। जहाँ न्यूक्लियर रिएक्टर की सहायता से एनर्जी जनरेट की जाती है, उसकी सहायता से पिंक हाइड्रोजन बनता है। ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन आपको पता होगा जो हम बनाते हैं ना जल वगैरह से इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, तो वहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन बनता है। ब्लू हाइड्रोजन जो फॉसिल फ्यूल्स होता है उससे ब्लू और ग्रे हाइड्रोजन बनते हैं। तो हाइड्रोजन के कुछ टाइप और किससे बनते हैं इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है सूडान के बारे में। सूडान की कैपिटल खार्तूम न्यूज़ में क्यों है, वहाँ पर जो भी दंगे वगैरह हो रहे हैं इसलिए न्यूज़ है, न्यूज़ काम की है नहीं। सूडान के बारे में देख लो, सूडान ये रिलोकेशन, ये इसके नेबरिंग कंट्री इजिप्ट है, फिर लीबिया है, फिर चाड है, साउथ सूडान है, इरिट्रिया है, ये इसकी नेबरिंग कंट्री के बारे में आइडिया होना चाहिए। तो कौन कौन से इजिप्ट है, फिर चाड है, सेंट्रल रिपब्लिक कॉन्गो है, ये रहा डीआरसी कॉन्गो, ये इसी सेंट्रल रिपब्लिक अफ्रीका, ये इससे काउंट कॉन्गो से नहीं लगती, ठीक है, तो इससे लगती है, इथोपिया से लगती है, इरिट्रिया से लगती है। यहाँ पर ये मेडिटेरियन बॉडी में जो जलीय सीमा किस किस से लगती है, कौन कौन से ओशियन से लगती है, तो रेड सागर से लगती है, सऊदी अरबिया से, मतलब यहाँ पे बीच में ओशियन आ गया तो समुद्र की सहायता से सऊदी अरबिया से भी इसकी सीमा लगती है। और किससे लगती है, और इसकी सीमा सूडान से भी लगती है, सूडान की भी किससे लगती है, समुद्र की सहायता से इसकी सीमा लगती है। यहाँ पर ऊंची चोटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर ऊंची चोटी कौन सी है, कोल्डेरा है, यहाँ पर ऊंची चोटी है। रिवर कौन सी है, व्हाइट नाइल है, ब्लू नाइल है, वो इसकी जो राजधानी है खार्तूम, यहाँ से होके जाती है। तो सूडान के बारे में कुछ ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो हमारा एक नाम है, ये आप पर्सन न्यूज़ से संबंधित इनको याद रख सकते हैं, जिनका नाम है बिल्किस मीर। बिल्किस मीर को है ना अभी ओलंपिक्स में इनको सेवा देने के लिए जो ओलंपिक्स में जूरी होते हैं ना उनके रूप में सेलेक्ट कर दिया है। मतलब पहली भारतीय महिला बन गई है जो कि ओलंपिक्स में जूरी का काम करेगी। ओलंपिक्स के जूरी सदस्यों में काम करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है बिल्किस मीर। तो बिल्किस मीर के बारे में आपको आइडिया होना चाहिए क्या कर रही है ये, ओलंपिक्स में जूरी सदस्य बनने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी है। कहाँ से संबंधित है, जम्मू कश्मीर से संबंधित है। बाकी डिटेल याद रखने की आवश्यकता नहीं है। बिल्किस मीर और ओलंपिक्स में जूरी सदस्य बनने वाली पहली भारतीय बन गई है।
जम्मू कश्मीर से संबंधित है, तो थोड़ा बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। Next Pacific ring of fire के बारे में पता होना चाहिए। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या है, बहुत सारी जो प्लेट है ना आपस में आके मिलती है, या तो आपस में आके मिलती है या एक जगह से दूसरी जगह जाती है, मतलब दूर दूर होती है, या तो आपस में मिलती है या फिर दूर दूर होती है या फिर एक जगह से दूसरी टकराती है। इस वजह से इन रीजन में या तो ज्वालामुखी देखने को मिलती है या भूकंप देखने को मिलता है, यहाँ पर यहाँ पर ट्रेंच देखने को मिलती है यानी गर्त देखने को मिलती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। ये विश्व के 95% यहाँ पर भूकंप जो भी आते हैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर होते हैं। साथ ही साथ में अर्थक्वेक यहाँ पर आते हैं। ज्वालामुखी सबसे ज़्यादा कहाँ पर आती है, यहाँ पर आती है, क्योंकि ये सारी प्लेटें यहाँ पर टकराती है। कौन कौन से देश कवर है, आधा विश्व जो पैसिफिक एशियन से जिस बाउंड्री लगती है सारे कवर है। ये रहा साउथ अमेरिका, ये रहा नॉर्थ अमेरिका, ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया वगैरह ये पार्ट है, ये यूरोप का देख लो, एशिया का ये पार्ट है। तो ऑलमोस्ट आधे वर्ल्ड का जो पार्ट है वो इससे संबंधित है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा चीज़ें फेस की जाती है। आपने देखा जापान में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, इटली में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इटली में तो अलग रीजन से देखने को मिलता है, बट यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। पिचहत्तर प्रतिशत ज्वालामुखी आती है, साढ़े चार सौ है ना ज्वालामुखी यहाँ पर देखने को मिलती है, नब्बे प्रतिशत यहाँ पे भूकंप देखने को मिलते हैं, चालीस हज़ार किलोमीटर में ये फैला हुआ है, कई सारे देश इसके जो एरिया में आ जाते हैं। तो ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.